दोस्तों, बोर्ड मेंबर ने कैंडिडेट से फर्स्ट क्वेश्चन पूछा कि किस जीव की आंखें अलग अलग दिशा में घूम सकती है। उम्मीदवार ने इसका उत्तर दिया कि गिरगिट जीव की आंखें अलग अलग दिशा में घूम सकती है। एग्जामिनर ने अगला प्रश्न पूछा कि भारत में गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश किस स्थान पर है। कैंडिडेट ने इसका उत्तर दिया कि भारत में गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। बोर्ड मेंबर ने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि सोने का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है। कैंडिडेट ने इसका उत्तर दिया कि सोने का सर्वाधिक उत्पादन चीन देश में होता है। एग्जामिनर ने अगला प्रश्न पूछा कि ऐसा कौन सा पक्षी है जिसके पंख नहीं होते हैं। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट में बताएं। हम देखना चाहते हैं कि आप में से किन लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर आता है। बोर्ड मेंबर ने उम्मीदवार से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि इंटरनेट का प्रयोग सबसे पहले किस देश में हुआ था। कैंडिडेट ने इसका उत्तर दिया कि इंटरनेट का प्रयोग सबसे पहले अमेरिका देश में हुआ था। एग्जामिनर ने अगला प्रश्न पूछा कि क्षेत्रफल की दृष्टि में भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। उम्मीदवार ने इसका उत्तर दिया कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। एग्जामिनर ने अगला इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा कि कौन सा जानवर पानी पीते ही मर जाता है। उम्मीदवार ने इसका सोचकर उत्तर दिया कि कंगारू रेट जानवर पानी पीते ही मर जाता है। एग्जामिनर ने कैंडिडेट से अगला प्रश्न पूछा कि किस देश में मछलियां की बारिश होती है। उम्मीदवार ने इसका उत्तर दिया कि होंडुरस देश में मछलियों की बारिश होती है। एग्जामिनर ने उम्मीदवार से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि गौतम बुद्ध को बोधगया में किस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था।
कैंडिडेट ने इसका उत्तर दिया कि गौतम बुद्ध को बोधगया में पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। एग्जामिनर ने अगला प्रश्न पूछा कि गोरी गोरी औरतों की कौन सी चीज़ काली होती है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप हमें नीचे कमेंट में बता सकते हैं। उम्मीदवार ने इसका सोचकर उत्तर दिया कि गोरी गोरी औरतों की परछाई काली होती है। दोस्तों आपने जो भी आंसर सोचा था हमें कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना।